स्वास्थे हमारी जीवन की सबसे बड़ी पूंजी है। ये हमारी जीवन की सभी गतिविध्या, जाहे वो बर्तमान की हो या भविश्य की, सभी को ये प्रभावित करता है। यहां तक कि हमारे विचारों पर और जो हम अपने भविश्य के लिए योजनाय बना रहे हैं, उन पर भी स्वास्ते का सीधा प्रफाव पड़ता है। इसलिए हमें अपने स्वास्ते को नजर अंदास नहीं करना चाहिए, बलकि अच्छे स्वास्ते के लिए हमें निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। अब बात करते हैं हड्यों की, हड्या हमारी शरीर का धाचा है, हमारे शरीर के सभी movements इनी हड्यों से जुड़ी मास पेशियों के कारण होता है, साथ ही ये हड्यां हमारी शरीर के सभी organs को सुरक्षित भी रखती है, हड्यों में अगर कमजोरी आ जाए तो ये movements restricted हो जाते हैं, जो कारे पहले बड़ी फुर्ती से कर लेते हैं, उन्ही कारे हो करने में परिशानी होने लगती है, हमारी हड्यों की सेहत के लिए सबसे जरूरी है calcium और vitamin D, vitamin D एक ऐसा vitamin है, इसके बारे में हम आज कल अकसर सुनते ही रहते हैं, और जैसा की अकसर होता है, कुछ बाते सही होत हैं, तो कुछ बाते गलत थी, और इन्ही सुनी-सुनाई बातों के कारण हमारा confusion पढ़ता जाता है, तो IS vitamin के बारे में आज कुछ विस्तार से जानते हैं, vitamin D एक मात्र ऐसा vitamin है, जो हमारा शरीर खुद ही बना सकता है, लेकिन इसको बनाने के लिए हमारे शरीर को सूरी की र कर सकते हैं, लेकिन आज कल के भाग दोड के जीवन में किसी के पास भी समय नहीं है धूप में पैठने का, या फिर कभी प्रदूशन के कारण, तो कभी हमारे तवचा का रंग जादा कहरा ना हो जाए, इस कारण से हम धूप में बैठना पसंद नहीं करते हैं, और इसी कार धीरे धीरे हमारे शरीर में विटमिन डी की कमी होने लगती है, आखिर विटमिन डी की हमें जरूरत क्यों है, तो पहले ये जानते हैं कि विटमिन डी करता क्या है, हमारे बोन्स को जिस कैल्शियम की आवश्यक्ता होती है, उसको हमारा शरीर खाने से विटमिन डी की साहरे की एब्जॉब करता है यानि कि अगर हम अच्छी मात्रा में कैल्शियम ले रहे हैं लेकिन शरीर में विटमिन D की कमी है तो वो कैल्शियम हमारी शरीर में एब्जॉब नहीं होता है यानि कि वो कैल्शियम हमारी लियोपियों की साबित नहीं होता है साधारन सी भाशा में अगर हम कहें तो विटमिन D वो गाड़ी है जिसमें बैटकर कैल्शियम हड्डियों तक पहुँचता है इसके अलावा हमारी शरीर की इम्मिनिटी को बढ़ाने में, लंग्स की अच्छी सेहत के लिए, दिमाग के विकास में, मास बेशियों के कारे में और यहां तक की कैंसर के रोप थाम में भी विटमिन D मदद करता है ऐसा देखा गया है, जिनको डाइबिटीज है, हाई ब्लड प्रिशर है, अस्थमा, इल्जाइमर्ज या भूलने के बिमारी या कुछ कैंसर में भी विटमिन D की खास तौर से कमी पाई गई है इसलिए ऐसे लोगों को विटमिन D का टेस्ट जरूर कराना चाहिए इस बात का भी ध्यान रखिये, जिनका वजन अधिक बढ़ा हुआ है, या तोचा का रंग जादा गहरा है गरपती महिलाएं, जो बच्चों को दूद बिला रही है, वो महिलाएं, इन सब में विटमिन D की खास तौर से कमी देखी जाती है इसलिए इन लोग को विटमिन D के प्रती सचेत रहना बहुत जरूरी है क्योंकि खाने पीने की चीजों से हमें आवशक्ता के अनसार विटमिन D नहीं मिलता है, तो हमारे पास दो ही तरीके हैं या तो हम निर्धारित समय के लिए दूप में बैठे या फिर हम विटमिन D सप्लिमेंट्स ले, आप सोच रही होंगे तो क्या सारा दिन धूप में बैठेंगे तब विटमिन D बनेगा या तवचा लाल होने लगेगी तब विटमिन D बनेगा, तो ऐसा नहीं है जितना समय तवचा के लाल होने या जलने जैसे अनुभव में लगता है उसके आधे समय में विटमिन D बन जाता है याद रखिए आधे समय में तो आपको शरीर के लाल होने या टैन होने का इंतजार नहीं करना है जिनकी त्वचा हलके रंकी है उनके लिए ये समय मात्र 15 मिनिट का हो सकता है और जिनकी त्वचा गेहरे रंकी है उनके लिए लगभग एक घंटे का समय हो सकता है इसके बाद आप चाई में बैठें संस्क्रीन लगाएं और जरूरत से अधिक धूप में बैठने की आविश्यक्ता नहीं है अब बात करते हैं कि धूप में कब बैठें क्यूंकि विट्मिन डी अल्ट्रा वॉयलिट वी रेज की मदद से बनता है इसलिए दुपहर की धूप जादा फायदे मंद होती है क्यूंकि उस वक्त अल्ट्रा वॉयलिट वी रेज सूरी की रोश्नी में जादा होती है इसका एक आसान सा टेस्ट भी है अगर आपकी परच्छाई आपसे छोटी है तो वो धूप के सेवन का अच्छा समय होता है जो लोग एक्वेटर के पास वो विटमिन डी आसानी से बनाते हैं लेकिन आप एक्वेटर से जितना दूर होते जाएंगे विटमिन डी उतना ही कम बनता जाता है अब यह जानते हैं कि शरीर के किस हिस्से को धूप लगाएं अगर हम पीट को धूप लगाते हैं तो जादा विटमिन डी बनाते हैं और देखा गया है कि भारत में 80-90 प्रतिशत लोगों को विटामिन D की कमी की कभी का इलाज बहुत आसान है, कमी को पूरा करने के लिए हमको पूरा नहीं कर सकते हैं, दूप में बैटने से हमें उस दिन के लिए जितना विटामिन D चाहिए हो तो दूप से बिल जाए गड़ा है लेकिन अगर पुछले साल दोसाल के अगर विटामिन D की कमी है, तो उसके लिए इलाज लेना ज़रूरी है विटामिन D का जो केमी कल विटामिन D आता है, उसको आसानी से ले सकते हैं, इसकी गोलिया भी आती है और छोटे पैकेटे It